बाजीगर अब पासमस्तान डारिक्टेड होलीवुड की एक और कॉपी इससे पहले और भी फिल्मों की ने नकल की हैं एक बक्त चाबारी से भागते हो आ रहा है उसके पास चाता भी नहीं है यानि कि बहुत ही गरीब है उसकी बिमार है लेकिन डॉक्टर के पास चाता है ओ सोरी इस लड़के का नाम अजी है डॉक्टर बच्चे को कुछ नहीं बताता लेकिन पलोसी को बताता है और ये बात अजे सुन लेता है और अजे कसम खाता है कि अब मा का खाना और दवाई में कोई कमी नहीं याने दूँगा तो बाइदर वे इनकी इस गरीबी का जिम्मेदार एक आदमी है अब इस चोडू के बारे में बात करेंगे अभी फिलाल अजे को अपनी मा का ख्याल रखना है उसके खाने पीने का और उसके दवाई उपाने जिसके लिए वो काफी तरह के काम करता है अजे बरतन माजता है गाड़िया साफ करता है और जूते साफ करता है और अपनी माँ को खाने से पहले दवाई देता है इसको डोक्टर ने बताया निए कि दवाई जो खाली पेट नहीं दी जाती पहले खाना किले जाता है उसके पात दवाई दी जाती है लेकिन वो अपनी म और आज अजे की मौसी ने अजे की मा के लिए क्या पनाया है अब अजे अपनी मा को हल्वा खिलाएगा और उसकी मा पूरा मुझ भी नहीं खोलेगी लेकिन जब अजे की मा अजे कोलो खिलाएगी तो सारुप खान है से मुझ खोलेगा जैसे वो बीजे कर रहा हो यह देखो अब अजे मुंबई जा रहा है लेकिन उस रास्ते में एक 10 रुपे का सिक्का बिलता है यह फिल्म 1993 मैं थी और 10 रुपे का सिक्का भारत में 2005 से चलना सुरू हुआ है बस ऐसे ही सिनेमा में हो चूते बना जा रहा है लेकिन ये क्या सिक्का उठते ही चांदी का हो गया और बड़ा भी हो गया एक और चूतिया पंती या फिर कह सकते हैं चोदू पना अजे सिक्का उच्छालता है और उच्छालते ही वो बन जाता है बाजीगर और घर से सड़क तक आने तक अजे की बैल्ट भी कायब हो जाती है फिल्म में सिल्पा सिक्ट यानिकी सीमा भी है एक डार्क स्क्रीन गर्ल जो आगे चलकर ट्रीटमेंट कराके गोरी हो जाती है लेकिन सीमा को पढ़ने लिखने का बिल्कुल सोख नहीं है और रवी सिल्पा को ना पढ़ने में उसकी और वदद करता है उसे लगता है कि सीमा उससे पढ़ जाएगी लेकिन जिसका मैं चूत्या बना सकते हूं लेकिन रवी को पता चलता है कि सीमा पहले ही किसी और से सैट है तो इससे यही पता चलता है कि तुम चाहे जितनी मर्ची अच्छे हो लेकिन लड़की उसी से बढ़ेगी जो तोड़ा बहुत हरामी होता है या फिर पूरा का पूरा लेकिन चा अब रवी सीमा का का काम करेगा या नहीं करेगा तो यहां पिर्या की मुलाकात होती है विक्की मलोत्रा से चौकि अजय चोदू ने अपना नाम बदल कर विक्की मलोत्रा रख लिया है और विक्की को देखते ही पिर्या और यहां लगता है यूनिवर्सल बक्चोड डाइलोग और फिर एक गाना जिसके अंदर शारुक खान तरह तरह के लिए बास बदलेगा जोकर वाले तरकस वाले यहां कोशिश की जा रही है कि शारुक खान बैट मैं लगे लेकिन जैट मैं लग रहा है सारुक खान ने अपनी च्छाती और फिर्या का नाम लिख लिया है बसे इस किल्में पिर्या का एक और आशिक है वो अपने हाथ पर उसका नाम लिखता है और कहता है हठेली पर तुम्हारा नाम लिखते हैं मिटाते हैं मतलब नाम लिखता है रो बात रूम में जाकर उसको मिटा दिता है पिरिया को याद कर गया है नहीं जैसे तुम सोच रहे हो वैसे नहीं वो हाथ दोकर पिरिया का नाम मिटाता है ताकि दोपारा लिख सके लेकिन तुम्हारी गंदी सोच पर एक जिन अचानक सीमा को बता लगता है उसकी शादी किसी और लड़के से होने वाली है और अजे और सीमा अब चुपके से साधी करने आए हैं और सीमा एक मेले से खरीद कर लोकेट लाई है लेकिन अजेगा प्लान कुछ और है मुझे माफ करते ना किरते हो में दिखता है कि सीमा हस्ते हस्ते गिर रही है और साथ ही में सीमा कई तारों के साहरे मीच जा रही है सीमा मर चुकी है लेकिन इसकी मौत का जिम्मेदार खुद इसका बाप है अब बड़े बीटी सीमा की कसम खाकर कहता हूँ कि आएंदा मैं सी कोई गलती नहीं करूगा आज एक चाला की से सब को पता लगता है कि सीमा ने खुद खुशी किया सीमा का एक बहुत डरावनी हैड रैटिंग वाला सुसाइट नोट परिया पढ़ती है जिसमें खुद खुशी की स्पैलिंग भी गलत है क्यों लेकिन एक दिन पर चलता है कि सीमा ने उस लॉकिट के पैसे ही नहीं दिये थे जहां से वो नई थी बड़े चूथ हदी सीमा बाग कर साथी भी करने जा रही है और घर का एटरस भी दी दिया कि महां से पैसे ले ले लेना है पता तो नहीं था कि वो मरनेवाली है लेकिन पर या सीमा के सेले से मिलती है और उसको पता लगता है कि उसके साथ एक लड़का तरवी जो उसको बहुत भी राडर रह था इसको क्लास अटेंड नहीं करने देता था और सारा काम किये जा रह था हो सकता है वही उसका खूनी हो और इन दोनों की ये बात ये चोदू बिलकुल बंद खिड़की से सुन लेता है जिसका आर पार कोई आवाज नहीं आ रही है रवी बोलता है कि मेरी तो चांटे वैसे ही से लग भी थी जिब मैंने उसको किसी और लगी के साथ दीखा था लेकिन मैं क्या करता मैं कोई चांस दूंटा था कि शायद सीमा को किसी तरीके से पटा ले वस यहीं रवी ने अपनी मौत को दावत दे दी उसको पता नहीं था उसके कमरे में पहले से ही वो तूसरा ड़ड़का मौजूद है और लगता है अजे ने रवी के गोटे दवा दे लिए और अजे ने लेंस निकाल लिए है अपनी हरी आपो को पहले काला और फिर ब्राउन करने के लिए चुंकि मैंने काले लेंस लगा के आँखे ब्राउन कर लिए है इसलिए तुम फॉरन अपने माबाप को बुला लो मेरे माबाप अब इस दुनिया में नहीं है पिर यह चोग गई उसको आस तक नहीं पता चला कि आजे के माबाप नहीं है इतने दिन से बक्चोदिया मारने और बाजीगर बाजीगर करने के बाद जबकि कपल सबसे पहले आपस में यहीं पूछते के तुमारी गर में कौन-कौन है सरमाजी मदन को अपनी कमपणी में तिर से रख लेते हैं और मदन रात बर जखकर एक ट्रोइंग तयार करता है बिल्डिंग की और इस पाच फी क्लास के ट्रोइंग की वज़े से और मदन ने धीरे-धीर तरमाजी चोपणा अंपर उदल दिया लेकिन इसमें गलती मदन की नियंए सरमाही चूटिया अब आजए मदन के साथ वही करेगा जो मदन ने अजे के पाप के साथ किया था ये अब मदन भी वही गलती करते वाला है जो विश्वनात सर्मा ने 15 साल पहले की थी और यहां आता है नाइन टीज के टाइम का इकोर सूपरिट गाना लेकिन गाना सारा सर गलत है कोई काजूल की ना तो आखे काली है और ना ही गोरे गाल लेकिन फिर्या को बना चलता है कि विकी एक्ट्वल में विकी नहीं है अजे शर्मा है और यह पता लागाने वो चाती है जांँ उसके मा रहती है पूने से एक्टर बारा में मा उसको पता लगता है कि अजे ने बहुत ठाला प्लाइन मनाया हुआ है उसके बाप को बरपात करने ये है वो प्लैन हर जेगे से चोपड़ा काट के शर्मा किया हुआ है और वही पांचवे किलाज के ट्रॉइंग के साथ मेले वाले लोकेट भी ढून लिया उसमें लेकिन यहां उसको पता लगता है कि मेरे मंगेतर का चक्कर मेरी बेहन के साथ भी भी लगेगा कि अजय भी उसाई था जबकि अजय ने उसकी बेहन को मारा है और तो और भी कट्म किये हैं जबकि मदने केजी को मारा नहीं था उसने थिर्फ उसका बिजलिस हड़ पाता और बाकी सब मौते गरीबी के कारण हों थी लेकिन बदन चोपड़ा आ चुका है पूर मदन चोपड़ा ने पूरा सर्या उसके जहन में घुसो दिया अजय के होट जो कि एक इंसान के होट ते तब दील हो गए एक समझ जाओ लेकिन मदन असरा है लेकिन अजय भी आसेगा और अजय ने भी वो सर्या मदन के पेट में घुसो दिया लेकिन बिल्कों यह मारना है अब मेरी यह समझने है था कि अनौर इसको मदन को मारना ही था तो उसने तीन कतल क्यों किये जाता और दोलत तो इसको अभी नहीं मिली और बाकी जो भी यह बक्चोदी फिल्म है यहां पर हातम हो जाती है तो तो यह फिल्म कैसी लगी और कैसी लगी यह वीडियो अच्छी लेगी तो लाइक करते ना गंदी लेगी तो डिसलाइक करते ना और पाकी ऐसी ही वीडियो देखनी हो तो कमेंट बताना कि अगली फिल्म कौन सी होनी चाहिए तब तक के लिए मेरे भाई बाई बाई बाई